हेलो एंड बिलकम ओल तो आज हम एक नया सब्जेक्ट इस्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका कोड है मे 306 इसका नाम है एडवांस ब्रक्स आप टेक्निक एडवांस ब्रक्स आप टेक्निक इसमें अपने स्टार्ट करेंगे यूनिट नमर और जिसका नाम है नाम है जिसक करने संटार्ट के निन कोड inertia भी यूनिंग प्रक्शेशन में मतली ब्र爾ण कंड ग्राट्ट्ट स campaign प्रॉसेशनय ब्र्टेक्ट सेंग्रन प्रस्सेंदिए अध्यूंपित मतयर ब्र्मुब प सदिए मतैINO डि हम अग tive पू है there are some other material removal process are there like conventional machine conventional machining conventional machining और एक अपना है दूस्या अपना है ग्रिंदिंग grinding or we can say it's abrasive based abrasive based machining और थार एक अपना अन कन्वेंशनल मशीनिग तुक है अपना है अन कन्वेंशनल मशीनिग तो कन्वेंशनल और अन कन्वेंशनल मशीनिग अपन बाद में पढ़ेंगे आज अपने स्टार्ट करेंगे grinding ग्राइंडिंग क्या है एक abrasive based machining प्रोसेस है जो अपने किसमें आता है material removal process में ठीक है तो यह material removal process है ठीक है material removal मतलब इसमें अपन बर्क पीस से अपन material remove करके उसको अच्छा surface finish देंगे अपना desired product जो है उसको गेंड करेंगे यह अपना material removal process है और जैसे अपना material adding process कौन सा है वह अपना building जिसमें अपन क्या करते है एक्स्टा material add करके पन final product जो है मिलता है अपन को ठीक है तो यह आज grinding start कर रहे है जो के एक material removal process है ठीक है तो अब देखते हैं कि start करते है grinding और abrasive based processes ग्रैंडिंग के लाबा और भी हमारे process है जो abrasive based है लाइक और निंग है और निंग हो गया लैपिंग हो गया सुपर पिनिशिंग हो गया सुपर पिनिशिंग हो गया पॉलिसिंग हो गया और बफिंग ठीक है तो यह अपने grinding के अलावा कुछ और भी अपने abrasive based material removal process है जिनमें अपन एक small amount of material remove पर के final surface निश अपन देते हैं ठीक है तो लेकिन इनका study अपन बाद में करेंगे आज अपन पढ़ेंगे grinding तो grinding अब देखते हैं परपज क्या है ग्राइंडिंग का परपज परपज अब ग्रैंडिंग तो ग्रैंडिंग में अपना जो material removal rate है MRR वो बहुत कम होता है तो इसमें material remove करना इसमें अपना परपज नहीं है अपना परपज इसमें क्या है मचल किनिशुर क्या है अच्छी प्राप्त करना है अध्यूर सुपर्फिशभ का इसमें है यह आ इसमें सबस्द करेंदें इसमें क्या है और सुपर एक्वार नंने इसमें इसमें जो मैं से न अपना स्वेकर 0022 6 प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् कि सीमेंटेड कारबाइड तो यह अपने बहुत जादा हाड मटेरियल जिनको जिनकी सर्पेस पर्जिनिक्स करना अपने आधर जो प्रोसेस हैं उसे कापी टप होता है तो अपना ग्रैंडिंग है उससे अपने इसको सर्पेस्पने सीजली कर सकते हैं ठीक है तो यह होगा अपना इसका परपर अब अपन देखते हैं ग्रैंडिंग करते कैसे हैं ग्रैंडिंग ग्रैंडिंग डन भाई ग्रैंडिंग बील अब देखते हैं अपन ग्रैंडिंग बील क्या है अपना तो ग्रैंडिंग वील एक अपना वील होता है आ का जैसे ही अपना कहा है कि वील है और आपने इसको देखेंगे तो कुछ इस तरह एगा पनको देखेंगा ठीक है यह अपना कि यह ग्रैंडिंग विल है है यह ग्रैंडिंग विल में क्या होता है अपने एजुड़ेशिव पार्टीकल अब्रेसिव पॉर्टिकल लेंगे रिते हिए बॉंन रहते हैं तो कि सबने अब्रेसिभ इना अब्रेसिल मुझे पॉर्टेट इस जाहिए पुछ ग्रैंडिंगनीं तो रोटेट करता है है आई-स्पीट पे आई-स्पीट पर ऊटेट करता है जब मटेरियल रुटेशन गश्चीब अग चीए और जो ड़ेफ्ट आप कट रहती है इसमें बहुत ज्यादा स्मॉल करती है small depth of cut तो यह हो गया अपना grinding wheel grinding wheel में क्या होता है अपने जो abrasive particle है abrasive particle like अपना यह हो गया aluminum oxide हो गया और silicon carbide हो गया और अपन diamond we can use diamond as abrasive particle diamond हो गया ठीक है तो यह होते हैं अपने abrasive particle जो कि अपने grinding wheel पे इनको बॉंड के जाता है उनको चिप का जाता है तो ये अपराइसी पार्टिकल आपस में भी बॉंड रहते हैं clocks टाइं इस तरह ये के बाउंड रहते हैं मतलब यह अपनी क्या लाहे और जो एपरोऊ स्वाह एंड के बीच में जो बॉंड means से जिस पॉइंट से वे जुड़े हैं वह वह अपना और इनके बीच में जो आपरेसिव पार्टीकल है उनके बीच में कुछ स्पेस भी रहता है जिन में क्या अपनी एर वरी रहती है उनको अपन बोलते हैं पोर्स ठीक के तो यह अपना ग्रांडइंग भी तुक्त कि समझ में आ गया हुआ कुछ रहे हैं विए से ग्रांडइंग भी विल होता है नामिली बीचिसको अपन ऐसे देखेंगे फ्रेंड से तो ऐसा दिखेगा और सयट से देखेंगे तो अपन को पूरा विल देखें ठीक है तो यह हो गहां, टो यह बहुत है, तो यह होगी अपना grinding Fehler, किसी प्राइब की घ्राइब की जाती है, घ्राइब की के घ्राइब की जाती है जो grinding बेखे हैं अभी बढ़ा है तो अब अपन डिसकस करते हैं कौन-कौन से एलिमेंट है ग्राइंग मिलके तो सबसे पहले तो अपना हो गया एब्रेसिब कर दूसरा अपना हो गया ग्रेड कि थर्ड हो गया अपना इस्ट्रेक्चर कि और प्रोर्ट हो गया बॉंड तो एब्रेसिब के बारे में अपन ने पढ़ चुके हैं आप यदि यूज कर सकते हैं सिल्कन कार्बाइड का और डायमॉंड का यह अब रेस्ट क्या है अब इस्ट्रेड का वात आए डियेड लेग अपनी जो अपना grinding भील है कितना मजबूत है यह अपन grade से पता करेंगे ठीक है तो grade क्या है जैसे grade में अपने grade है अगर A to H है तो यह होगा soft grinding भील होगा अपना ठीक है इसको बोलेंगे soft अगर I to P है I to P तो इसको बोलेंगे medium medium ठीक है और अगर Q to Z है Q to Z तो यह अपना hard grinding ठीक है इसको बोलेंगे hard तो यह होगा अपनी grade ठीक है अब देखते है structure तीसरा क्या है अपना structure ठीक है structure देखते हैं structure में एक होती है अपनी open structure तो open structure में क्या होगा जो space है अपने से particles के बीच में वो ज्यादा होगा तो अपन उसको बोलेंगे open structure जैसे यह अपने abrasive particle है ठीक है तो इनकी बीच में जो gap है force है वो ज्यादा होगा force क्या है जो अपना space होता है उनमें air भरी वी रहती है उनको अपन बोलते हैं पोर्स तो यह हो जाएगा अपनी open structure क्योंकि इनकी abrasive particles के बीच में space ज्यादा है पोर्स ज्यादा है तो यह हो जाएगा अपना open structure ठीक है तो medium structure में क्या होगा जो अपना space है वो open structure से कम होगा लेकिन जो dense है उससे ज्यादा होगा ठीक है तो यह होगा अपना medium structure structure और dense में क्या होगा यह अपिटे से particle है बहुत ज्यादा close होगे उनके बीच में जो pores है जहाँ पे बरी हुई होती है वो बहुत ज्यादा कम हो जाएगा तो इसको बोलेंगे अपन dense structure ठीक है तो यह हो जाएगी अपनी यह बन बने होगे इसको बोलेंगे अपन intense structure तो यह हो गया अपना structure of grinding भी तो structure कितनी टाइट को होती है तो open structure होती है इसमें जो अपने abrasive particles है उनके बीच में space ज्यादा रहता है पोर्स ज्यादा होती है तो इसलिए उसको बोलते है open structure और जो medium structure है उसमें जो अपने पोर्स है वो open structure से कम रहेंगे लेकिन जो dense structure है उससे ज्यादा रहेंगे तो dense structure क्या है dense structure में जो अपना पोर्स है बहुत ज्यादा कम होती है जैब बैसे particles हैं उनकी density बहुत ज्यादा अब जैसे अपनी पैलिकें को आपने स्ट्रेक्चर को हुआज पर उपनिषट्रेक्चर आप अ Evagdy नमबर की रूप में कैसे इसों करेंगे नमबर की रूप मेंकि इसको देंगे Pom Pokémon 9 to 10 and onward और इससे ज्यादा ठीक है तो इतने अगर नमबर है 9-10 से ज्यादा तो वो होगी अपनी open structure ठीक है दूसरी क्या है medium मेडियम इस्ट्रक्चर मेडियम इस्ट्रक्चर हो कितने देंगे अपन 5-6-7-8 अगर यह नमबर है तो अपना ओटोमेटिकली समझ जाएं कि अपनी कौन सी structure है medium structure है ठीक है और dense डेंस इस्ट्रक्चर में क्या है डेंस इस्ट्रक्चर में अपनी नमबर 1-2-3-4 तो इन नमबर अच्छे अपन प्रता कर सकते हैं कि अपनी जो grinding wheel है उसकी structure कौन सी है open structure है या medium structure है या फिर डेंस इस्ट्रक्चर है ठीक है लास्ट देखें अपन छोथा क्या था अपना बॉंड तो बॉंड अपन पहले ही देख चुके हैं बॉंड अपन पहले ही देख चुके हैं grinding wheel में जो अब यह से party का लें वो आपस में कि एक दूसरे से बॉंड की तुछ ज्योड़े होते हैं यह अपना अपरेसिप बील है कि अपना grinding wheel है ग्रैंडींग भी और यह जो है अपरेसिफप पार्टिकल है पार्टिकल जैसे एक यह अपना अपरे से पार्टिकल हो गया एक यह हो गया ठीक है यह सारे क्या है अपरे से पार्टिकल है तो यह एक बॉंड के तुरू जुड़े होते हैं ठीक है तो यह होता है बॉंड ठीक है वो बॉंड इनके बीच में जो स्पेस होता है उसको बोलते तो अपने बॉंड यह बॉंड जिसकी तुरू पन जो अपने अपरेसिव पार्टिकल जुड़े हुए रहते हैं तो इसको कहते हैं बॉंड तो ठीक है आज की क्लास्क में इतना ही कलवपन देखेंगे आई एसो डिजिगनीशन और ग्रैंडिंग भी आई एसो में जो ग्रैंडिंग भी लिए उसको कैसे सो करते हैं कैसे इसकी डिजिगनीशन देखेंगे यह ठीक है ठैंक्यू